हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से चैप्टर 10.2 सर्किल से लिया गया है। तो ये चैप्टर 10.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, इस video को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए ताकि आप सही से समझ पाएँ। ठीक है, तो चलिए video को शुरू करते हैं। Recall that two circles are congruent if they have the same radii. Prove that equal chords of congruent circles subtend equal angles at their center. तो यहाँ पर आपने पहले पढ़ रखा है कि अगर दो सर्किल कंग्रेंट हैं तो उनके जो radii होंगे वो भी इक्वल होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि हमारे पास एक सर्किल है जिसका सेंटर O है, कॉर्ड ए बी है, दूसरा सर्किल है जिसका सेंटर P है, कॉर्ड क्यू आर है। ये दोनों सर्किल एक दूसरे के कंग्रेंट हैं। इनके कहने का मतलब है कि जो इस सर्किल का रेडियस है वही इस सर्किल का रेडियस है, क्योंकि दो सर्किल तभी कंग्रेंट हो सकते हैं जब उनकी रेडियस इक्वल हो। कई बार बहुत सारी कंफ्यूजन होती है कि सबटेंड का मतलब क्या होता है। देखो, सबटेंड का मतलब होता है ये जो कॉर्ड है क्यू आर, ये वाली लाइन, इस पर जो एंगल बन रहा है या फिर जो ये आर्क बन रहा है यही होता है। यानी कि किसी भी कॉर्ड पे एंगल या आर्क का बनना ही हमारा क्या होता है, सबटेंड होता है। तो हम सिंपल कह सकते हैं आर्क बनाना या एंगल बनाना। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को हम करेंगे। सबसे पहले हम गिवन राइट करेंगे। तो देखो गिवन में हमारे पास क्या है, सबसे पहले गिवन में हमारे पास दो सर्किल है जिसका सेंटर O है और P है, यही हमें लिखना है। Two congruent circle having centre O and P and अब देखो यहाँ पर जो ए बी है और क्यू आर है ये इक्वल कॉर्ड है। अब देखो ए बी और क्यू आर इक्वल कॉर्ड है, ये क्वेश्चन में दिया गया है। And A B and Q R are two chord equal in length, equal in length. तो यहाँ पर मैं फिर से बता देता हूँ। देखिए हमारे पास दो कंग्रेंट सर्किल दिया गया है, two congruent circles having centre O and P and two equal chord दिया गया है A B and Q R. A B and Q R are two chords equal in length. Okay, तो यहाँ पर अब हम पहले इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल को कंग्रेंट प्रूव करेंगे, फिर आगे हम बताएंगे एंगल्स को। टू प्रूव, इस क्वेश्चन में हमें प्रूव क्या करना था, देखो टू प्रूव में हमें ये प्रूव करना था कि जो एंगल्स बन रहे हैं इस कॉर्ड पे, तो इस कॉर्ड पे कौन सा एंगल बन रहा है, ए बी कॉर्ड पे एंगल ए ओ बी बन रहा है। तो to prove angle A O B equal to Q R पे जो कॉर्ड बन रहा है वो क्यू पी आर बन रहा है, एंगल क्यू पी आर। ठीक है, ये हमें प्रूव करना है। तो आगे हम हेडिंग डालेंगे प्रूफ।
ठीक है, अब प्रूव करने के लिए सबसे पहले हम इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल को लेंगे। तो यहाँ पर हम राइट करेंगे in triangle, in triangle A O B and triangle Q P R we have, ठीक है, तो हमारे पास क्या है, in triangle A O B and Q P R we have, क्या है हमारे पास? सबसे पहले तो देखो इस वाले ट्रायंगल का जो रेडियस है ओ ए वो इक्वल होगा रेडियस ओ बी के। इसी प्रकार से इस वाले ट्रायंगल में जो रेडियस है पी क्यू वो इक्वल होगा रेडियस पी आर के, क्योंकि radii सेम सर्किल की तो इक्वल ही होती हैं। लेकिन यहाँ पे हमसे बोला गया कि जो सर्किल है वो कंगरेंट है, तो ये वाली रेडियस इस वाली रेडियस के इक्वल भी होगी, क्योंकि दो सर्किल तभी कंगरेंट होते हैं जब उनकी रेडियस इक्वल होती है। इसका मतलब ओ ए इक्वल होगा पी क्यू के, ओ बी इक्वल होगा पी आर के, और ये सभी आपस में इक्वल हो जाएँगे। तो यहाँ पे हम राइट करेंगे O A equal to O B, P Q equal to P R. इसका रीजन होगा radii of same circle are equal. ठीक है, radii of same circle are equals. तो अभी यहाँ पे radii इक्वल हो गया। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि क्योंकि ये टू कंगरेंट सर्किल के radii हैं, ये सभी आपस में बराबर होंगे। तो लास्ट में हम राइट कर सकते हैं O A equal to O B equal to P Q equal to P R. Reason इसका क्या होगा, radii of congruent circle, congruent circle. Okay, अब यहाँ पर एक चीज हम और कह सकते हैं, वो ये कह सकते हैं कि जो कॉर्ड है ए बी और क्यू आर, ये हमें क्वेश्चन में ही इक्वल दिया गया है। तो यहाँ पे राइट करेंगे A B equal to Q R, इसका रीजन ये गिवन है, क्या है, गिवन है। तो इतना आप राइट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखो यहाँ पर इतना करने के बाद हम ये कह सकते हैं कि ये देखो ये भी रेडियस, रेडियस और कॉर्ड, ये तीनों साइड्स हैं, तो हम कह सकते हैं कि ये वाला जो ट्रायंगल है इस वाले ट्रायंगल के कंगरेंट है। ठीक है, तो फिर लिखेंगे thus triangle A O B congruent to triangle Q P R by, अब देखो ये किस रूल से कंगरेंट है, by triple S congruence rule.
ठीक है, तो ये जब दोनों ट्रायंगल कंग्रेंट हो गए तो हम ये कह सकते हैं कि ये वाला जो एंगल है इस वाले एंगल के इक्वल होगा, क्योंकि दो कंग्रेंट ट्रायंगल हुए तो उनके एंगल भी इक्वल होंगे by CPCT. So angle AOB equal to angle QPR, reason by CPCT. CPCT का फुल फॉर्म क्या होता है? Corresponding part of congruent triangle. तो इस प्रकार से ये हमारा जो हमें प्रूव करना था कि दोनों एंगल इक्वल होते हैं, कहां पर देखो इक्वल कार्ड पर सबटेंड होने वाला एंगल बनने वाला एंगल इक्वल होते हैं, ये हमारा प्रूव हो गया है। तो यहाँ पर लिखेंगे हेंस प्रूव्ड, हेंस प्रूव्ड, ठीक है, और यही हमारा आंसर होगा। तो आप video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें या फिर इसको राइट डाउन कर लें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस video में आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर सच में आपको इस video से कुछ लाभ हुआ है, कुछ सीखने को मिला है, तो video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है या डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।